नया रंग होगा नई रोस्णी होगी और जब नया जमाना आएगा तो क्या कैसे इंसान धूड़े नहीं मिलेंगे दुनिया में खेरे जटी सटी सत्वाती मानसे ना तो है त्यवावेगा जब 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 यह कहा कि कैसा खाना पीना होगा और कौन सी रिस्तेदारी चलेगी किसका आतर्मान नहीं होगा किसका आतर्मान होगा क्या लिखा पहली कली में मात पिता और भूआ बहन का आतर्मान रहे कौना मदरान समास का खाना सुद जल पान रहे कौना वेद सासर रामायन गिता अभी ग्यान रहे कौना गोगोमती गायत रीका नाम निशान रहे कौना बताया कि न्यों कहते हैं कि चल भाई गंगा जी नाने चलेंगे और गंगा नाने ते पाप दुल जाते हैं लेकिन कहा कि राम तेरी गंगा मैली हो गई पाप योग के पाप दोते हैं कहा कि आने वाले समय में कैसे इंसे पाप करते हैं लोग अगर मन से नहीं करते तो वैसे भी हो जाता है इंसान मरेंगे और कैसे इंसान मारने से भी नहीं मरेंगे सुनिए झाले बाले रहे आते हैं यहाँ पाप्प्यल वार्ड़ आते हैं यहाँ यहाँ पाप्प्यू कहा कि जमाना बदर गया इनकी गल्टी नहीं है पहले जब घर में रोटी बनती थी तो सबसे पहले रोटी गाई के बनती थी और जो सबसे बाद की रोटी ओती थी सबसे लाश्च की रोटी ओती थी वो कुत्ते की ओती थी लेकिन आजकल जमाना बदल गया अब तो ये ना तो थारे पैर दबाती ना थारी सेवा करती हाँ गला जरूर दबादेगी अगर कोई बात उख चूख हो जा सीधी छाती पे बैठेगी गला दबाने के लिए कहा कि पहले गाई की रोटी पहले बनती थी सबसे पहले गाई की रोटी और सबसे बाद में कुट्टे की रोटी लेकिन आजकल जमाना बदल गया सबसे पहली रोटी जो गाई के नाम की होती है उसको तो अपने तनी को खवा देगी पिचारा गाए वाली रोटी खबा के गव बर्गा सिधा बना दिया और जो सबसे बाद की रोटी होती है उसको सबसे तो मोटी बनाएगी और सबसे जादा घी भरके खाएगी वो कुट्टे वाली रोटी आप खाएगी छत्रानी और फिर जाला दिन कुट्टे की तरह आदमी करें तो बड़ी किस्मत वालियता चाहिक लौप वूरी अधल से यह और आज गल तो इसी इसी और ओर है एक एक आदमीसे तो काम नहीं चलता कई कई खासम बतला है भीरवानी सुनियों दादा ने सक्चान लिखिये घर बाई पास बहण बेठेगी बहण बेठी रेगी जों के बाहर की बाई लेगा लेकिन बाई क्यों जाएगा बाई को लेने बाई तो साली के जबाण में लगा रहेगा दाती बाई पास बहण बेठेगी साली रोटी पोएगी तो हुद्धरों का खुकम चलावे यसा सुकर तन धोएगी मतीने छोड़िके आने टोवेगी तो फिल नसल कैसी होगी दाता पोते का खोन मिलेना इतने भी हद हो वेगी लाज लाज फेके आने तो मिलेना दिन्द की अभी हद हो वेगी हेरे नकली पो पुचर है घरी घर में पसर भी जोए तो ख्यारेगा जब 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 पहले हर घर में एक गव माता पाली जाती थी उसकी सेवा उती थी साधु संतों की सेवा वोती थी लेकिन उसमें धारी गलती नहीं है साधु संतों ने तो अपने अप खो दी अब पांचों उंगली तो ब्राबर नहीं होती दुनिया में दुनिया में सादू संत ऐसे भी है जो आज भी तपधारी है प्रहमुचारी है लेकिन दुनिया में कुछ सादू संत ऐसे भी हो गए जैसे आसा राम बापू, राम रहीम जी, संत राम पाल जी सब को पताएगी है सादू संत कैसे है लेकिन फिर भी दुनिया अंद विश्वास में फसी पड़ी है जमाना बदल गया पहले दूद घी का खाना था ताकत होती थी शरीर में आज की बुढ़िया को देख लो इतनी ताकत बहु मैंनी मिलेगी जितनी बुढ़िया में मिल जाएगी यह सचा यह क्योंकि उस टाइम पे देसी घी और देसी दूद मिलना था पीने को देसी माल बाज करना तो कोई बाजने की खाता ना कोई चने की खाता हाँ मैं देखे छोले भटू रखाएंगी नों कहींगी पिया जी कहा हो आग तो मेरा बर्गर को जी कर रहा है बर्गर लिया यह खा खा के बर्गर फुली पड़ी है पोड़ी की तरह ताकत नहीं है दाधी शरीर में करता था बाद में की भई फलाने की रिष्टेदारी में गए घी बुरा खाने को दिया तूद पिलाया लेकिन आज कल तम रिष्टेदार को जाए घी में बठा के टुबो दियो थारी बढ़ाई नी कर सकता हां अगर तम इतनी लंबी बोतल पिला दो ना तो कई-कई दिन त थारी बढ़ाई रवेगी की भई फलाने की रिष्टेदारी में गए बोत बढ़िया परांड की बोतल पिवाई दारों का जमाना हो गया सुनिया है